Durga Puja जब से गई है मुझे बहुत सारे डीएम्स एंड कमेंट्स रिसीव हुआ है, दीदी दुर्गा पूजा का व्लॉग कब तक देखने को मिलेगा। ना सच्ची बात बताऊँ, मेरी इस बार की दुर्गा पूजा कुछ खास गई नहीं है। जो दो दिन में निकली थी उसका मिनी व्लॉग मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर किया है और आज की वीडियो में या तो फिर अगले दो तीन व्लॉग्स में आप जो भी देखोगे उससे ही आपको पता चलेगा कि मेरी पूजा कैसी गई है या तो फिर मैंने क्या-क्या किया है। तो चलो आज की वीडियो इसी से ही स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं कि मैंने अपना पूजा किस तरीके से इस बार सेलिब्रेट किया है। एंड डेफिनेटली अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो then please do subscribe to my channel if you like the content and press the bell icon beside the subscribe button. You can also follow me on my social medias, I will put the link in the description box. So without any further ado let's get started. तो दिन था अष्टमी। अभी काफ़ी दिनों से ठीक तरीके से मैं सो नहीं पाती हूँ क्योंकि इतने सारे काम और इतने सारे दीक एक साथ संभालना पड़ रहा है, ऊपर से स्ट्रेस, डिप्रेशन सब कुछ एक साथ मिला के लाइक लाइफ अभी चल रही है। जितने भी सारे लोगों के साथ इसके बीच मुलाकात हुआ, जितने लोगों ने भी पूछा कि दीदी कैसे हो, पूजा कैसे हो, सिर्फ एक ही जवाब मिला कि चल रही है, बस लाइफ चल रही है। तो मॉर्निंग की शुरुआत होती है एक कप ग्रीन टी के साथ, क्योंकि इसके बिना और कॉफ़ी के बिना मैं एनर्जाइज नहीं हो पाती हूँ। जब मम्मी घर पे नहीं होती है तब समझ में आता है कि नींद से उठने के बाद आपके सिर के ऊपर कितने सारे प्रेशर रहती है। तो चाय पीते पीते ही याद आया कि बच्चों को खाना खिलाना होगा, क्योंकि ऑलरेडी तब तक साढ़े ग्यारह बज चुका था और हमारे घर के बच्चे तकरीबन नौ साढ़े नौ के बीच खाना खा लेते हैं, दोनों को ही खिलाना पड़ता है। एंड इस टाइम पे जाके चीकू का बिहेवियर जो है वो थोड़ा सा चेंज हुआ है, क्योंकि मीटिंग का टाइम है एंड बच्चे जो होते हैं वो कुछ समझ नहीं पाते हैं एंड यूजुअली उनकी जो बॉडी है वो रिएक्ट करते हैं। तो मैंने पहले चीकू को खाना खिला दिया एंड उसके बाद मैंने मम्मा को खाना खिला दिया। ना दोनों बच्चे ही जब घर पे कोई भी बड़े नहीं होते तो मेरी बात सुनते हैं एंड ये चीज़ ही मुझे सबसे ज़्यादा शांति देती है।
মাম্মা মাম্মা একটু একটু তাকাও, খাওয়া ডান। ও মা খাওয়া শেষ। ও মা ও মা ও মা খাওয়া ডান। এই যে।
जब छोटी थी तब चाय ठंडी हो जाने के बाद मम्मी फिर से उसे गर्म कर देती है, लेकिन अभी इतने सारे कामों के बीच में चाय कब ठंडी हो गई एंड उसी चाय को पीने के बाद मैं कब काम पे लग गई अब सच्ची में पता नहीं चलता है।
गाइस, आप सभी लोगों को ये चीज़ पता है कि हम वुमेन जो होते हैं उनको बहुत ही ज़्यादा कम मौका मिलता है खुद का ध्यान रखने का, खुद को पैम्पर करने का। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली ये सिर्फ तभी होता है जब हमें कोई भी ओकेजन अटेंड करना होता है या तो फिर कोई फेस्टिवल आती है। जैसे कि मान लो नॉर्थ ईस्ट में karva chauth होने वाला है, साउथ में थिरुवतिरा, हमारी बंगाली में तो फेस्टिवल लगी हुई है, अभी बहुत टाइम तक चलेगा। तो इस समय पे सेलिब्रेट करने के लिए हम लोग शॉपिंग करते हैं, घर की साफ सफाई, ये वो। लेकिन उसी बीच जब भी हम लोग फेशियल करवाने जाते हैं तो अपॉइंटमेंट्स तो पहली बात मिलती नहीं है, दूसरी बात अगर मिलती भी है तो घंटों तक पार्लर में बैठे रहो, फिर जाके अपनी जो स्किन है उसे थोड़ा सा प्रेप करो। And most important thing is, जो फेशियल आप लोग करवाते हो वो ग्लो ज्यादा दिन तक रहता नहीं है। बट डोंट वरी, मैं आज आप लोगों के साथ जो एक DIY facial के बारे में बात करने वाली हूँ, इसके बारे में मैंने पहले भी बहुत बार कहा है। And this is my like like go to product. जब भी मैं इसे यूज करती हूँ एकदम हसल फ्री, बहुत ज्यादा कम टाइम में हो जाता है एंड साथ ही साथ जो ग्लो मिलता है वो काफी टाइम तक रहता है।
Here I am talking about the NEUD 6 step DIY Makeover Facial Kit for salon like instant glow at home. इस 6 step DIY makeover facial kit में वो सारे स्टेप है जो सलोन लाइक फेशियल में होता है। इससे आपको घर बैठे सिर्फ 30 मिनट में मिल जाएगा instant glow. So let me show you all those 6 steps quickly. तो कोई भी मन पसंदीदा फेस वॉश की मदद से अपने फेस को अच्छे तरीके से वॉश कर लो। एंड इसकी जो फर्स्ट स्टेप है वो है क्लेंजिंग मिल्क। फेस को अच्छे तरीके से 5 मिनट तक क्लेंस करो, देन धो लो। बारी आती है नेक्स्ट स्टेप की, which is exfoliating face scrub. इसमें बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स है जो कि आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करता है, स्किन में से डेड स्किन सेल्स को निकालता है एंड साथ ही साथ जितने भी सारे you know dirt pollution है उसे भी ये हटाता है। नेक्स्ट स्टेप है फेस मसाज क्रीम। ये थोड़ा सा पेशेंस लेके करना, 5 मिनट तक अच्छी तरीके से पूरी फेस को मसाज कर लो। देन बारी आती है फेस मास्क की। जब फेस मसाज क्रीम अच्छी तरीके से स्किन एब्जॉर्ब कर ले तो फेस मास्क को अप्लाई करो, देन 10 मिनट तक रख दो। शायद आपको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम भी लग सकता है, थोड़ा सा कम टाइम भी लग सकता है, ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। तो फेस मास्क मैं लगाने के बाद 10 मिनट तक दूंगी एंड जब ये सूख जाएगा मैं फेस को वॉश कर लूँगी। फिफ्थ जो स्टेप है वो है फेस सीरम। इसमें ना छोटे छोटे शीन पार्टिकल्स है जिसकी वजह से आपकी स्किन में ये एक ग्लो प्रोवाइड करता है। तो मैं इस सीरम की 3 से 4 ड्रॉप लेते हुए अच्छी तरीके से पूरी फेस पे अप्लाई कर लूँगी एंड थोड़ा सा डैप कर लूँगी ताकि मेरी जो स्किन सेल्स है वो इसे एब्जॉर्ब कर ले। And last but not the least sunscreen. अगर आप मॉर्निंग के टाइम पे फेशियल करवा रहे हो तो सनस्क्रीन ज़रूर अप्लाई करना, क्योंकि ये हमें सन की जो you know UV rays होता है उससे प्रोटेक्ट करता है। एंड यही पे ख़त्म होता है हमारा फेशियल। आप अभी डिफरेंस जो है उसे देख सकते हो, मेरी स्किन कितनी ज़्यादा ग्लोइंग लग रही है।
ये तो आपके चेहरे में एक इंस्टेंट ग्लो देता ही है, साथ ही साथ ये केमिकल फ्री है, ना ही तो इसमें पैराबेन है, सल्फेट है, formaldehydes, nothing. So you can trust it blindly. मैंने बहुत बार इसके बारे में कहा है क्योंकि मुझे ये इतना ही ज़्यादा पसंद आती है। तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अगेन इसकी लिंक जो होगी आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगी। अगर आप चाहो तो डेफिनेटली वहां से परचेस करके you know खुद ब खुद घर में बैठ के फेशियल कर सकते हो। बाय द वे, NEUD की जो प्रोडक्ट है वो आपको NEUD की वेबसाइट यानी कि www.evertonnude.com पे अवेलेबल मिल जाएगा। साथ ही साथ this is also available on Amazon and Flipkart as well.
काम ख़त्म करते करते जल्दी जल्दी मैं रेडी हो गई थी क्योंकि मुझे जाना था मार्केट में। आप यकीन नहीं मानोगे, लास्ट डेढ़ दो हफ्ते से ठीक तरीके से ना हम लोग खा पा रहे थे, ना ही खाने को ठीक तरीके से टाइम मिल रहा था। तो मैंने सोचा कि नहीं, ऐसे करके तो नहीं होगा क्योंकि मम्मी की तबीयत अभी काफ़ी ख़राब हो चुकी है। तो मैं गई थी बाज़ार में आ, कुछ मार्केटिंग करने के लिए, क्योंकि घर में बच्चे लोगों के लिए फ़िश एंड जो चिकन है वो यूजुअली हमें लेना पड़ता है। तो मैंने सोचा कि सबके लिए ही लेते हैं, सब लोग एक साथ खाना खाएंगे। तो बाज़ार से आते आते तकरीबन दोपहर के डेढ़ बज चुके थे एंड डेढ़ बजे मैं दोपहर के खाने की प्रिपरेशन कर रही थी। यहाँ पे माँ थी फ़ोन पे, माँ से मैं पूछ रही थी वहाँ का हाल चाल। माँ की भी तबीयत अभी दिन दिन काफ़ी ख़राब होती जा रही थी, तो मैंने सोचा कि चलो सब्ज़ी वगैरह बनाते हैं, क्योंकि काफ़ी दिनों से जैसे कि मैंने कहा कि हम लोग ठीक तरीके से खा नहीं पाते। लाइक यूजुअली आपसे भी नहीं होगा अगर आपके घर में कोई भी हॉस्पिटलाइज्ड है एंड उस टाइम पे आप खाना खा पाओगे, I guess नहीं होता है, एक वो मेंटल प्रेशर रहता है। तो यहाँ पे आ, मैंने कुक कर लिया था, साथ ही साथ माँ से भी मैं बात कर रही थी। मोस्ट इम्पॉर्टेंटली अगर एक दिल से मैं आप लोगों से बात कहूँ तो मैं इस टाइम पे DEPRESSION में हूँ एंड मुझे ये ओपनली एक्सेप्ट करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन कहीं ना कहीं पे जाके बहुत सारे लोग तो वीडियोस देखते हो, बहुत सारे लोग डिप्रेस्ड रहते भी हो, बहुत सारे लोग ओपनली इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं भी कर पाते हो। तो उन लोगों से मेरी ये पर्सनल रिक्वेस्ट है कि आप जितना जल्द हो सके काउंसलिंग करो या तो फिर कोई भी डॉक्टर से कंसल्ट करो, क्योंकि ये चीज़ ना अंदर ही अंदर आपको खा लेता है। ये मैंने नोटिस किया है, काफ़ी बार किया है, लेकिन इस बार कुछ ज़्यादा ही हुआ है। तो यूजुअली मैं डॉक्टर के पास जाने के लिए अभी तैयार नहीं हूँ क्योंकि अभी भी मैं खुद को संभाल पा रही हूँ, लेकिन ओपनली मैंने इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया है, जिससे कि मैं अगर किसी से भी बातें कर सकूँ, किसी के साथ बातें करके अगर मुझे मेरी इस प्रॉब्लम की सल्यूशन मिल जाए तो इससे अच्छा और कुछ हो नहीं सकता। एक फैमिली ही होती है जो दिल से आपको समझते हैं, कुछ बहुत करीबी दोस्त होते हैं जो आपको दिल से समझते हैं। एंड अभी आप सोचोगे कि आपके घर में अगर ये सिचुएशन है तो आप कैसे ये सब मैनेज कर पा रहे हो या तो फिर आप ठीक हो, क्योंकि कभी-कभार ना फैमिली की कुछ-कुछ मेंबर ही आप लोगों की DEPRESSION के कारण हो जाती है। एटलीस्ट मेरे केस में तो कुछ ऐसा ही हुआ, जब सब कुछ ठीक चल रहा है एंड उसी बीच किसी ने कुछ ऐसा कर दिया जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम हो रही है, आपकी पूरी फैमिली को प्रॉब्लम हो रही है, तो शायद तब तक आप उस चीज़ को उतना बढ़ा चढ़ा के नहीं देखोगे, उतना भी प्रायोरिटी नहीं दोगे। एंड मैंने भी, मुझे जो उस वक्त सही लगा मैंने वही किया, क्योंकि मुझे लगा कि उस टाइम पे जाके मुझे मेरी माँ को, दीदा को, मेरे जो दो बच्चे हैं उन लोगों को टेक केयर करना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है किसी दूसरी चीज़ों के बारे में सोचने से ज़्यादा। लाइक दुर्गा पूजा में किस तरीके से मैं घूमूँ, कैसे कैसी मैं ड्रेस पहनूंगी, कैसी नेल एक्सटेंशन करवाऊंगी, किस तरीके से मैंने प्रॉपर वैक्स किया है, ये सब दिमाग में नहीं आया।
तो बातें करते करते यहाँ पे मैंने बच्चों का जो खाना था उसे ऑलरेडी प्रिपेयर कर लिया था, क्योंकि अगेन उन लोगों को टाइम टू टाइम खाना देना ये हमारा ड्यूटी है, क्योंकि उन लोगों के पेरेंट्स हम लोग हैं एंड वो लोग बोल नहीं पाएंगे, तो ठीक टाइम पे अगर आप समझ नहीं पाओगे तो वो बॉन्डिंग, कोई बॉन्डिंग है ही नहीं। तो दोनों की जो खाना थी उसे प्रिपेयर करने के बाद मैंने थोड़ा सा और काम किया एंड करने के बाद चीकू को मैं ले आई। मॉर्निंग के टाइम पे ये बंधा रहता है, लेकिन यूजुअली हम दोपहर तक इसे खोल देते हैं। इसकी एक जो प्रॉब्लम हो रही है उसे समझ में नहीं आ रहा है कि उसे सुसु कहाँ पे करना है एंड बार-बार किसी भी एक गलत जगह पे जाके वो कर देता है, जिसकी वजह से अभी मॉर्निंग के टाइम पे एक दो घंटे तक वो ऐसे ही टाई अप रहती है। तो मैं भी यहाँ पे उसे खाना देने के बाद झटपट मेरा जो बाकी का काम था उसे कंप्लीट कर लिया था, क्योंकि पीकलू जो है उसे खाना खिलाना पड़ता है, वो खुद से नहीं खाता है एंड ये रूटीन करवाया है मेरी दीदा ने। तो झटपट किचन का काम हुआ कंप्लीट, कुकिंग हुआ कंप्लीट। मैंने जल्दी जल्दी जो किचन काउंटर थी उसे क्लीन कर लिया था एंड क्लीन करने के बाद अभी बारी थी हमारी जो छोटे शहजादे हैं उसको खाना खिलाने का। जब पीकलू मेरी ज़िंदगी में आया था मुझे सच्ची में नहीं लगा था कि वो चीकू का जगह कभी भी ले पाएगा। मैं थोड़ी सी बायस थी, ये मैं सच्ची में कह रही हूँ, लेकिन वो आने के बाद मुझे उनसे भी बहुत कुछ सीखने को मिला। वो बहुत एक प्यारा बच्चा है एंड जिस तरीके से उसने भी स्ट्रगल किया, सफ़र किया उसकी हेल्थ कंडीशन को लेके, I appreciate him always. And वो मेरा अभी गुलू बच्चा हो गया है, चीकू से भी ज़्यादा बातें सुनता है। हाँ, मैं अभी भी बायस नहीं हूँ, दोनों बच्चे ही मेरे लिए एक जैसे ही है, लेकिन बॉन्डिंग जो है वो काफ़ी अच्छा हो गया है। तो उसको खाना खिलाने के बाद सब कुछ मैंने क्लीन किया, उसके बाद मैं खुद नहाई एंड <laughs> बारी आई खुद की टेक केयर करने की फाइनली। तो मैंने बालों को अच्छी तरीके से शैम्पूइंग वगैरह की थी उस दिन, क्योंकि थोड़ा सा प्लान हो रहा था कि शायद हम लोग रात में मैडॉक्स निकल पाए, तो उसका ही बस प्रिपरेशन चल रहा था एंड दिन कुछ ऐसा ही गया। अगर आपको अष्टमी की मिनी व्लॉग देखना है तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो शॉर्ट्स में। फ़िलहाल आज की जो वीडियो है वो मैं यहीं पे ही एंड कर रही हूँ। आई होप कि आप लोगों को पता चल गया होगा कि मेरी इस बार की पूजा कैसी जा रही थी। एंड अगर वीडियो पसंद आए guys then please do not forget to give it a big thumbs up. Finally आज की वीडियो यहीं पे ही एंड करते हैं। मैं आप लोगों से मिलती हूँ बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay tuned and stay blessed. Bye.